यकीन कर तू बदल सकता है अपनी किस्मत की लकीरों को, लिखने वाले खुद ही लिखते हैं आजकल अपनी तकदीरों को। बहते नीर को रोका नहीं जा सकता, खुद से लिखी तकदीर को कोई क्या मिटाएगा, तेरी तलवार की धार से मिटाने वाला खुद ही मिट जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विनोद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल PUBLIC CARRIER में। बस आपको अपनी मेहनत पर ध्यान देना है, खुद ब खुद जो आपके हाथों की लकीरें हैं वो बदल जाएंगी। यानी सारा कुछ डिपेंड करता है आपके श्रम के ऊपर, आपकी मेहनत के ऊपर। मेहनत से ही हर मुकाम पॉसिबल हो सकता है। यदि आप लोग में मेहनत और लगन है तो आप लोगों को निश्चित तौर पर सफलता प्राप्त करने से कोई नहीं रोक सकता। आज एक विशेष टॉपिक है सामान्य हिंदी से, जिसका नाम है लोकोक्ति। लोकोक्ति का मतलब क्या होता है ये जानना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लोकोक्ति का मतलब होता है कहावत, है ना। पहले बड़े बूढ़े जो कहावतें कहते थे, ठीक है भैया, तो वही लोकोक्ति का कार्य करती हैं। लोगों के द्वारा कही गई उक्ति लोकोक्ति का अर्थ होता है। चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। ये पार्ट नंबर फर्स्ट है, इसमें 60 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं कवर कराऊंगा आप लोगों को, जो कि आपके UP police, SI, constable, jail warden, PAC, इसके साथ साथ में एसएससी जीडी और उन सभी एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो साबित होगी जो आगामी समय में आयोजित होने वाले हैं, ठीक है ना। चलिए सबसे पहला सवाल देखिए। सबसे पहला सवाल है, जाके पाव ना फटे विवाई, सो क्या जाने पीर पराई, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है? इस लोकोक्ति का मतलब क्या है? चलते चलते थक जाना। सारे विकल्प आपके सामने, ध्यानपूर्वक विचार कीजिए, वीडियो को रोक लीजिए, उससे पहले अपना आंसर अपनी नोटबुक में लिख लो और मैच करके देखो कि आप कितनी लोकोक्ति सही कर सकते हैं। अगर मैं समय लूँगा तो ये वीडियो लंबा खींचेगी, कम समय में मैं आप लोगों को बेहतरीन नॉलेज देने की कोशिश कर रहा हूं, तो इससे अच्छा है आप लोग वीडियो को एक बार रोक लो बीच में, ठीक है ना। फिर उसके बाद में अपना आंसर सेट कर लो अपनी डायरी पे, फिर आप लोग वीडियो को प्ले कर लो बारी बारी, ऐसे ही प्रत्येक क्वेश्चन पे आप लोग करते चलो। तो जाके पावन फटे विवाही सो क्या जाने पीर पराई, इसका मतलब होता है जिसने कष्ट नहीं भोगा वह दूसरों के दुख दर्द को नहीं समझ पाता है, ये याद रखना। चलिए सवाल नंबर दो की तरफ चलते हैं। सवाल नंबर दो है, जब तक सांस तब तक आस, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है? जब तक सांस है तब तक आस है। तो सांस आस का मतलब क्या होता है? जो आशा है वो आपकी जीवन पर्यंत बनी रहती है। जीवन अमूल्य ये नहीं है, कभी निराश नहीं होना चाहिए ये भी नहीं है। जब तक सांस तब तक आस, इसका मतलब है आशा जीवन पर्यंत, उम्मीद जीवन पर्यंत बनी रहती है।
अगला सवाल करेंगे सवाल नंबर तीन, कोयले की दलाली में मुंह काला, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है? कोयले का व्यापार करना, बुरे काम में बुराई का मिलना, झूठ बोलना या फिर व्यापार में घाटा। कोयले की दलाली में मुंह काला, कोयला खुद काला होता है, दलाली और भी काली होती है, मुंह काला तो और भी बेहतर बात हो गई। इसका मतलब है बुरे काम में बुराई का मिलना। कोयले की दलाली में मुंह काला, काला काला कोयला खुद होता है, उसकी दलाली की, उसमें मुंह अपना काला और कर लिया, यानी बुराई में और बुराई का मिलना, याद रखो। आगे बढ़ते हैं, किस क्रम में लोकोक्ति नहीं है? ढाक के तीन पात, क्या इस क्रम में लोकोक्ति नहीं है? ये तो है भाई। तबेले की बला बंदर के सिर, ये भी है। चींटी के पर निकलना, ये एक मुहावरा है, लोकोक्ति नहीं है, याद रखना, चींटी के पर निकलना। आगे बात करते हैं सवाल नंबर पाँच की तरफ। जर है तो नर है, नहीं तो खंडर है, है ना। जी है तो नर है, नहीं तो खंडर है, ऐसे भी मिल सकता है। इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है? जर का मतलब होता है मनुष्य, या जी का मतलब होता है प्राण। प्राण है तो नर है, यानी कि मानव है, नहीं तो बिल्कुल जो घर है वो खंडर है। धन सबको प्रिय होता है, पैसे से ही आदमी की इज्जत होती है, पैसे में बहुत शक्ति होती है, या फिर पैसे के लिए मनुष्य कुछ भी कर सकता है। तो जी है तो नर है, नहीं तो खंडर है, इसका मतलब है पैसे से ही आदमी की इज्जत होती है, अगर पैसा नहीं है तो फिर इज्जत डाउन होनी शुरू हो जाएगी, ये याद रखना। अगला सवाल है सवाल नंबर छः, जागेगा सो पावेगा, सोवेगा सो खोवेगा, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है? सवाल नंबर छः, एक बारी वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है ना, शेयर कर देना। चलिए, जागेगा, जाएगा तो, या जागेगा तो पाएगा, सोएगा तो खोएगा, इसका मतलब है सतर्क रहने में लाभ है, ये याद रखना, है ना, सतर्क रहने में लाभ यानी चौकन्ना रहने में लाभ है, बी विकल्प राइट हो जाएगा। सवाल नंबर सात की तरफ चलते हैं। सवाल नंबर सात है, ज्यों ज्यों भीजे कामरी त्यों त्यों भारी होए, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है? ज्यों ज्यों भीजे कामरी यानी जैसे जैसे कमर भीजेगी तो त्यों भारी होएगा पीठ, तभी, है ना। इसका मतलब पानी में भीगने से कपड़े भारी हो जाते हैं, ये तो गलत है भाई। आगे जैसे जैसे समय बीतता है जिम्मेदारी बढ़ती जाती है, तो यही तो है बिल्कुल इसका, ज्यों ज्यों भीजे कामरी त्यों त्यों भारी होए। परिपक्वता बढ़ने पर धन स्वयं आ जाता है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, एक ही बेटर विकल्प है जो कि बी विकल्प है। आगे बात करते हैं सवाल नंबर आठ की, एक अनार सौ बीमार, मोस्ट इंपॉर्टेंट मुहावरा है ये, या मोस्ट इंपॉर्टेंट लोकोक्ति है। मुहावरा तो मैं पढ़ा ही नहीं रहा, लोकोक्ति चल रही है। यानी एक अनार सौ बीमार का मतलब ये होता है एक चीज़ के एक से अधिक ज़्यादा चाहने वाले, चीज़ कम चाहने वाले अधिक, यानी चीज़ थोड़ी है और चाहने वाले अधिक हैं, इसका मतलब होता है एक अनार सौ बीमार। यानी मान के चलना आप लोग ऐसे डिपेंड कर लो कि आप भी किसी लड़की को प्रपोज़ करने के चक्कर में हैं और आपका दोस्त भी किसी लड़की, उसी लड़की को प्रपोज़ करने के चक्कर में है, तो एक अनार सौ बीमार वाली जो बात है वो हो जाएगी, याद रखना।
आगे बढ़ते हैं, अपनी अकुशलता छिपाने के बहाने का जो भावार्थ है वो व्यक्त करने वाली लोकोक्ति क्या होगी? ना नौ मन तेल होगा ना राधा नाचेगी, नहीं, ना नौ मन तेल होगा ना राधा नाचेगी, ये तो बिल्कुल नहीं है। अपनी अकुशलता छुपाने, नौ दिन चले अढ़ाई कोस, बिल्कुल नहीं। नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, ये ठीक है, नाचना आ नहीं रहा आंगन टेढ़ा बता दिया, यानी अपनी अकुशलता छुपा ली और ये बहाना भी बना दिया इसमें। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर दस, अंधी पीसे कुत्ता खाए, इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है? अंधे व्यक्तियों से दूसरे लाभ उठाते हैं, गलत। अंधों को अधिक श्रम करना पड़ता है, ये भी गलत। अंधे असहाय होते हैं, ये भी गलत। तो इसका मतलब है होता है अंधी पीसे कुत्ता खाए, कुप्रबंध से वस्तु नष्ट हो जाती है, ये इसका बिल्कुल बेटर विकल्प होगा दोस्त। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर ग्यारह की तरफ। सवाल नंबर ग्यारह है, जो हांडी में होगा वह थाली में आएगा, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है? जरा बताइए। जो जबान पर होगा वही प्रकट होगा, ये गलत। स्वादिष्ट भोजन की सुगंध सबको सब जगह फैल जाती है, ये भी गलत। जैसे जैसे समय बीतता है जिम्मेदारियां बढ़ती हैं, ये भी गलत। यानी जो हांडी में होगा वह थाली में आएगा, इसका मतलब है जो मन में होगा ना वह प्रकट होगा। जो मन में होगा, जबान पर नहीं, जो मन में होगा, जो मन में सोचा होगा। इंपॉर्टेंट कर लेना इनको, ठीक है ना। आगे बढ़िए, जहां फल वहां कांटा, इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है जरा बताएंगे आप लोग? तो जहां फल वहां कांटा, जहां अच्छाइयाँ होती हैं वहां बुराइयां भी होती हैं, बी विकल्प राइट है दोस्त। आगे बढ़िए, जो जो मतलब जो नकटे को आरसी होत दिखाई, है ना, देत क्रोध, इसका मतलब है जो नकटे को आरसी होत दिखाई क्रोध, यानी नकटे को यदि आरसी मतलब शीशा, शीशा दिखा दोगे तो उसे क्रोध आएगा। इसका मतलब क्या होता है, दोषी को अपना जैसे ही आप लोग उसे उसका दोष बता दोगे ना, उसे क्रोध आ जाएगा। तो जो नकटे को आरसी होत दिखाई क्रोध, इसका मतलब है दोषी को अपना दोष बताए जाने पर क्रोध आता है, ठीक है ना, याद रखना ये। आगे बढ़ते हैं, सौ गज पानी में रहे मिटे ना चकमक आग, इसका मतलब क्या है? चकमक पानी में रहता है, चकमक पत्थर पानी में आग लगा देता है, जन्मजात गुण नष्ट नहीं होते। सौ गज पानी में रहे, अगर सौ गज पानी में भी रहेगा ना तो भी मिटे ना चकमक आग, उसके जो चकमक की जो आग लगी हुई है ना वो नहीं मिटेगी। इसका मतलब है जो जन्मजात गुण होते हैं ना वो हमारे नष्ट नहीं होते, वो पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित ही होते चले जाते हैं, ये याद रखना। आगे बढ़ते, सच का बोलबाला झूठे का मुंह काला, इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है, जरा ध्यान देना इस लाइन पे भी।
तो सच का बोलबाला, सच का बोलबाला है, झूठ का मुंह काला, इसका मतलब है सत्य की ही सदा विजय होती है, ये याद रखना। ठीक है भैया, चलिए सवाल नंबर सोलह की तरफ चलते हैं। सवाल नंबर सोलह, सवेरे का भूला यदि शाम को घर आ जाए तो उसे भूला नहीं कहा जाता, इसका मतलब क्या होता है? इस लोकोक्ति का मतलब क्या है? सवेरे का भूला शाम को घर आ जाए, तो इसका मतलब होता है गलती हो जाने पर सुधार कर लेने वाला गलत नहीं हो सकता, उसे गलत नहीं कहा जा सकता। ए विकल्प दोस्त इसके लिए राइट हो जाएगा। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। टके की हांडी गई, टका का मतलब बहुत कम मुद्रा गई और कुत्ते की जात पहचानी गई, इसका मतलब क्या है? टके की हांडी गई, कुत्ते की जात पहचानी गई, इसका मतलब है थोड़ा खर्च करके किसी के चरित्र की पहचान कर लेना। तो इससे बी विकल्प दोस्त इसमें राइट कर लेना आप लोग अपना। चलिए सवाल नंबर अठारह की तरफ चलते हैं। टेढ़ी उंगली से घी निकलता है, आजकल सीधी उंगली से नहीं टेढ़ी उंगली से निकलता है, इसका मतलब है सीधेपन से काम नहीं चलता अब, है ना, सीधेपन से काम नहीं चलेगा। तो बी विकल्प आप लोग राइट कर लेना, सीधेपन से काम नहीं चलता, टेढ़ी उंगली से घी निकलता है, इस लोकोक्ति का मतलब है सीधेपन से काम नहीं चलेगा। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर उन्नीस की तरफ। ठंडा लोहा गर्म लोहे को काट देता है, इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है? जो ठंडा लोहा होता है ना वो गर्म लोहे को भी काट देता है, इसका मतलब है क्रोध पर शांति की विजय होती है। अगर आप क्रोध कर रहे हैं, वहाँ कोई शांत खड़ा हुआ है, तो उसका मतलब है क्रोध पर उसने शांति ने विजय प्राप्त कर ली है, ठंडे लोहे ने गर्म लोहे को काट दिया, ये याद रखना। सवाल नंबर बीस की तरफ चलते हैं। सांप का कांटा पानी नहीं मांगता, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है? सवाल नंबर बीस। तो सवाल नंबर बीस है, सांप का कांटा पानी नहीं मांगता, इसका मतलब होता है कुटिल व्यक्ति की चाल में फंसा व्यक्ति बच नहीं सकता। बीस क्वेश्चन हो गए कवर। आगे बढ़ते हैं इसी प्रकार से सवाल नंबर इक्कीस की तरफ। सौ मन चूहे खा, कहते हैं सवा मन चूहे खा बिलैया हज को चली, ये खूब कहावत है, है ना। सौ मन चूहे खा बिलैया हज को चली, इसका मतलब क्या है जरा आप लोग बताइए। जीवन भर कुकर्म करने के बाद अंत में सुकर्म यानी अच्छे कर्म करना, तो विकल्प यहाँ आपका तीसरा राइट हो जाएगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, सौ दिन चोर का एक दिन सहा का, इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है जरा बताइए। अपराधी आखिर में एक दिन फंस ही जाता है, पकड़ा ही जाता है। सौ दिन चोर का एक दिन सहा का, जो चोर है वो एक दिन पकड़ा ही जाता है, ये याद रखना। बी विकल्प इसके लिए राइट है दोस्तों। सवाल नंबर तेईस, डायन को दामाद पार प्यारा, हमारे देसी लैंग्वेज में कहते हैं डाहिन, है ना, डाहिन को दामाद प्यारा, इसका मतलब क्या है? अपना सबको प्यारा होता है, अपना किसी को प्यारा नहीं होता। डायन में भी अच्छाइयाँ होती हैं, बुरे व्यक्तियों में भी अच्छाइयाँ होती हैं, गलत। डायन को दामाद प्यारा, इसका मतलब होता है अपना जो है ना वो सबको प्यारा होता है, ये याद रखना, चाहे वो डायन हो चाहे वो बिना डायन हो, ये याद रखो।
आगे बढ़ते हैं, ढोल के भीतर पोल, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है? एक बारी लाइक कर देना प्लीज़ वीडियो को भाई। ढोल के भीतर पोल का मतलब क्या होता है? एक तो ढोल और भीतर पोल, यानी भीतर से खाली, ऊपर से ढोल बना रखा है, भीतर से पोल बना रखा है, इसका मतलब है केवल ऊपरी दिखावा, यानी ए विकल्प इसके लिए दोस्त राइट हो जाएगा। मैं आगे बढ़ता हूँ इसी क्रम में, ढाक तले की फूहड़ मछुए तले की संगुई, इसका मतलब क्या होता है जरा बताइए, ठीक ना, जरा बताइए। देखिए ढाक तले की फूहड़ और मछुए तले की संगुई, इसका मतलब होता है जो गरीब है ना उसे मूर्ख और धनवान जो होता है ना उसे गुणवान समझा जाता है। तो ढाक तले की फूहड़ और मछुए तले की संगुई, इसका मतलब है गरीब को मूर्ख और धनवान को गुणवान माना जाता है। ऑप्शन यहाँ सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, तन पर नहीं लत्ता और पान खाए अलबत्ता, इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है? तन पे तो लत्ता ना है और पान अलबत्ता को खा रहा है, इसका मतलब क्या है? झूठी सेखी बघारना, झूठी सेखी मारना। ए विकल्प बिल्कुल राइट कर दो इसमें। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर सत्ताईस की तरफ, हथेली में सरसों जमाना, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है मेरे दोस्त? सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, है ना। इसी प्रकार से आगे भी मैं आप लोगों को क्वेश्चन कवर कराऊंगा। हथेली में सरसों जमाना, इसका मतलब है बात कहते ही कार्य संपन्न होने की इच्छा। हथेली पे सरसों जमाना, है ना, हथेली में बात कहते ही कार्य संपन्न होने की इच्छा, हथेली। और झूठा भी बोल देते हैं इसे, हथेली में सरसों जमाना, झूठा सब्ज बाग दिखा देना, ऐसे भी बोल देते हैं। लेकिन हथेली में सरसों जमाना का मतलब बात कहते ही तुरंत की तुरंत, है ना, संपन्न होने की इच्छा। आगे बढ़िए अगले सवाल पे, हंसा थे सो उड़ गए, कागा भये दीवान। यानी हंसा का मतलब समझ आइए हंस, हंस थे सो उड़ गए, कागा मतलब कौआ, है ना, कौआ, भये वो भर गए दीवान, इसका मतलब क्या है? यानी जो तगड़े व्यक्ति थे वो तो उड़ लिए, मर गए, और जो मूर्ख थे या थोड़े कम गुणवान थे वो अपने आप को दीवान कह रहे हैं। इसका मतलब क्या है? भले लोगों के स्थान पर बुरे लोगों के हाथ में अधिकार का चला जाना। हंसा थे सो उड़ गए, कागा भये दीवान, जैसा अब आप लोगों को देखने के लिए मिल रहा है आजकल की बात। आगे, होनहार बिनवान के, है ना, एक और लाइन है ये अलग से, चलो इसे बढ़ा दूँ पहले मैं। होनहार फिरती नहीं होवे बीसे बीस, श्लोकोक्ति का मतलब क्या है? श्लोकोक्ति का मतलब क्या है? होनहार फिरती नहीं, यानी जो होनहार है ना वो होके ही रहती है, नहीं होवे बीसवे बीस, इसका मतलब है भाग्य की रेखा मिटती नहीं है, भाग्य की रेखा नहीं मिटती भी विकल्प इस सवाल में बिल्कुल राइट हो जाएगा। होनहार फिरती नहीं होवे बीसवे बीस, याद रखना।
आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर तीस की तरफ। तेल ना मिठाई चूल्हे धरी कढ़ाई, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है? ना तेल है ना मिठाई, चूल्हे धरी कढ़ाई, यानी बिना सामान के काम नहीं होता मेरे दोस्त। तो इस सवाल का राइट आंसर जाएगा बी विकल्प, तेल ना मिठाई चूल्हे धरी कढ़ाई। आगे बढ़िए, तेल देखो तेल की धार देखो, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है? जरा बताइए दोस्त, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है? तेल देखो तेल की धार देखो, परिस्थिति की अनदेखी, परिस्थिति को देखना, तेल का व्यापार, इनमें से कोई नहीं। तो क्या आपके हिसाब से हो सकता है? तो तेल देखो तेल की धार देखो यानी परिस्थिति को देखना, यानी बी विकल्प इस सवाल में बिल्कुल राइट है दोस्त। आगे बढ़ता हूँ, थूक कर चाटना, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है? कहते हैं ना तैन तो थूक कर चाट लिया और कल परसों तो यूँ बात कही ही, अब तू अपनी बात से मुकर गया, इसका मतलब क्या है? कही बात से मुकर जाना दोस्त। आगे बढ़िए, हर्द लगे ना फिटकरी रंग चोखा आवे, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है? इसका मतलब है बिना खर्च किए ही काम का बन जाना। हर्द लगे ना फिटकरी रंग भी चोखा आवे, बी विकल्प बिल्कुल इस सवाल में दोस्त राइट है। आगे बढ़ते हैं, होनहार बिरवान के होत चीकने पात, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है जरा बताइए। उन्नतशील बालक के लक्षण प्रारंभ में ही प्रकट हो जाते हैं। उन्नतशील व्यक्ति सदैव नग्न होता है, नंगा होता है, गलत। चिकने पत्तों वाला पौधा भरपूर वृद्धि करता है, ये भी गलत। श्रेष्ठ वस्तु स्वतः दिखाई पड़ जाती है, ये भी गलत। तो होनहार बिरवान के होत चीकने पात, इसका मतलब है उन्नतिशील जो बालक होगा ना उसके प्रारंभ में ही लक्षण दिख जाएंगे, भाई ये कुछ करेगा आगे चल के। आगे निम्नलिखित में से एक लोकोक्ति है, उसका चयन करो। कौन सी लोकोक्ति है इसमें से? कठपुतली होना नहीं जी, आंख चुराना, आस्तीन का सांप नहीं, एक पंथ दो काज, ये है लोकोक्ति, ये है कहावत, याद रखो। आगे बढ़ते हैं, दूर की ढोल सुहावना, इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है? दूर के ढोल सुहावना कहते हैं ना यार उसके घर में बड़ी शांति है, पता तो जब चलेगा जब उसके घर में जाके देखेगा, है ना। इसका मतलब है दूसरे की जो वस्तु है ना वो सबको अच्छी लगती है। ए विकल्प इस सवाल में बिल्कुल राइट है। दूर से देखोगे तो सब ऐसा ही दिखाई देगा आपको, लेकिन असलियत तक का वो, असलियत तक का वो तब होगा तब वहाँ पहुँचोगे, कंडीशन का फेस करोगे तब। दुविधा में दोनों गए, माया मिली न राम। दुविधा यानी मुश्किल में दोनों चीज चली गई, ना तो माया मिली और ना ही राम। माया का मतलब धन, तो इसमें मतलब अर्थ क्या हो सकता है? अस्थिर, अनिश्चयात्मक धारणा हानिकारक होती है, मन की स्थिरता कल्याणकारी होती है। ए विकल्प बिल्कुल राइट होता है, ठीक है।
दुविधा में दोनों गए, माया मिली ना राम। आगे बढ़िए, दूध का जला छाछ को भी फूक फूक कर पीता है, इसका मतलब क्या है? छाछ को फूक फूक कर पीना चाहिए, गलत। शक्तिशाली से सब डरते नहीं। जो भुक्त भोगी होता है ना, जिसने भोग लिया होता है या जिसने अनुभव कर लिया होता है, वो सदैव सावधान रहता है। दूध का जला हुआ एक बार दूध से मुंह जल जाएगा तो वो छाछ को भी फूक फूक कर पिएगा। एक बार कैसे <coughs> वो किसी कंडीशन को भोग लेगा ना, फिर आराम के साथ में उसका अंदाजा लगा पाएगा। अपना रख पराया चख, इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है मेरे दोस्त, जरा बताइए। अपना रख पराया चख, इसका मतलब है अपनी वस्तु का बचाव और दूसरे की वस्तु का उपयोग करना, ठीक है, याद रखो। आगे बढ़ते हैं, अपनी डफली अपना राग, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है? अपनी डफली अपना ही राग, यानी अपनी ही अपनी करना। अपनी डफली अपना राग, इसका मतलब है मनमानी करना। ए विकल्प बिल्कुल राइट है। आगे बढ़ते हैं, अपनी बला और की सिर। अपनी बला यानी कि बला मतलब होता है मुश्किल, और किसी दूसरे के सिर, इसका मतलब क्या है? एक बार प्लीज वीडियो को फिर से लाइक कर दो भाई, है ना। अपना दोष दूसरे के सिर पे मढ़ना, ए विकल्प नहीं होके सी विकल्प बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे बढ़ता हूँ, दान की बछिया के दांत नहीं देखे जाते, यानी आपने किसी को कोई चीज़ दान दी और उसमें भी वो उसके गुण व अवगुण खोज रहा है तो वो मूर्ख है, क्योंकि वो तो दान में दी है ना। इसका मतलब क्या है, मुफ्त की जो वस्तु होती है ना उसमें गुण व अवगुण नहीं देखे जाते, तो दान की बछिया के दांत नहीं देखे जाते, ये याद रखना। आगे बढ़ते हैं, दाल भात में मूसल चंद, इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है? दो के बीच तीसरे का दखल। हाँ बिल्कुल, दाल भात में मूसल चंद यानी कि दो के बीच में तीसरे का दखल देना। इस प्रकार से यही विकल्प दोस्त राइट कर देना इसका बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, दुधारू गाय की लात भली, दुधारी गाय की लात भी भली, इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है दोस्त मेरे? तो याद रखना, जिससे फायदा हो उसकी झिकड़ी भी सुननी पड़ती है। दुधारी जो गाय होती है ना उसकी लात भी भली कहते हैं भी ना, आपने बड़े बूढ़ों को सुना होगा यार, जो दूध देती गाय है ना वह लात भी सहनी पड़ जाए कभी कभी। इसका मतलब है जिससे कोई फ़ायदा होता है ना उसकी कभी कभी झिकड़ी भी सुननी पड़ जाती है, याद रखना ये चीज़। आगे बढ़ते हैं, अपना हाथ जगन्नाथ, इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है, जरा ध्यान से इस सवाल का आंसर करिए। देखिए, अपना हाथ जगन्नाथ, इसका मतलब होता है स्वयं किया हुआ कार्य फलदायी होता है। बी विकल्प बिल्कुल इसमें राइट है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अधजल गगरी छलकत जाए, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है? इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। अधजल गगरी यानी ये आधी भरी हुई गगरी है वो भी छलक रही है, इसका मतलब क्या है? अल्पज्ञ जो व्यक्ति होता है ना वो ज्ञानवान होने की डींग आता है। जिसे अल्प ज्ञान होता है ना, कम ज्ञान होता है, वो अपने आप को ज्ञानवान होने की बढ़ाई करेगा। अधजल गगरी छलकत जाए।
सवाल नंबर सैंतालीस देखो, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, इस लोकोक्ति का मतलब बताइए दोस्त मेरे। फसल नष्ट हो जाना नहीं, अब पछताए होत क्या, इसका मतलब है अवसर निकल चुका है और अवसर निकल जाने के बाद में पछताना व्यर्थ होता है दोस्त, ये याद रखना, पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। आगे बढ़ते हैं, धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का। तो धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का, इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है निरर्थक सिद्ध होना, यानी जिसका कोई अर्थ ना हो, है ना। जरा बताओ, धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का, अर्थ ही नहीं है कोई, निरर्थक सिद्ध हो गया भाई। आगे, नौ नगद न तेरह उधार, इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब है अधिक लाभ के लालच में उधार बेचने से कम लाभ में नगद बेचना अच्छा है। नौ नगद न तेरह उधार, इसका मतलब है अधिक लाभ के लालच में कि भाई लाभ अधिक हो जाएगा, इसके लालच में उधार बेचने से कम लाभ में नगद बेचना अच्छा है, नगद ही दे दो तो अच्छा है भाई उसे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर पचास, नीम हकीम जान खतरे जान का। नीम हकीम खतरे जान, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है अनुभवहीन व्यक्ति से हानि का डर रहता है, जिसे अनुभव ना हो उससे हमें हानि का डर रहता है, भाई कहीं पे नुकसान ना हो जाए कोई। आगे बढ़ते हैं, अपनी करनी पार उतरनी, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है दोस्त मेरे? अपनी करनी पार उतरनी, इसका मतलब है अपने कर्मों का फल स्वयं भोगना पड़ता है, जैसा करोगे वैसा भरना ही पड़ेगा। आगे, अरहर की टाटी गुजराती ताला, है ना, अरहर की टाटी गुजराती ताला, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है जरा बताइए। तो सही आंसर क्या हो सकता है? छोटी वस्तु की सुरक्षा में अधिक व्यय। अरहर की टाटी, टाटी का मतलब होता है छान, है ना, और उस पर गुजराती ताला लगा दिया, इसका मतलब क्या है? छोटी वस्तु की सुरक्षा में अधिक व्यय यानी कि खर्च कर देना। आगे बढ़िए, अंधा क्या चाहे दो आंखें, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है? अंधा क्या चाहे दो आंखें, यानी इच्छित जो व्यक्ति होता है, इच्छित जो वस्तु होता है, उसका अनायास ही प्राप्त हो जाना बिना प्रयास के। अंधा क्या चाहे दो आंखें, और प्रयास भी नहीं किया और उससे जो है दो आंखें मिल गई, तो अंधा क्या चाहे दो आंखें, इसका मतलब है इच्छित वस्तु का अनायास ही बिना प्रयास के प्राप्त हो जाना। नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब है अपनी अयोग्यता छिपाने के लिए दूसरे में दोष निकालना। नाचना खुद पे नहीं आ रहा, बता रहा है आंगन टेढ़ा, याद रखो। आगे बढ़ते हैं, नदी नाव संयोग, ये इंपॉर्टेंट है, इसे इंपॉर्टेंट करना। नदी नाव संयोग, और ये नदी नाव और संयोग कैसा मिलन हो सकता है? दुर्लभ मिलन, यानी मुश्किल से मिलन, है ना, ये याद रखना। नदी नाव संयोग, मुश्किल मिलन, दुर्लभ मिलन। ना नौमन तेल होगा ना राधा नाचेगी, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है? किसी काम के लिए ऐसी शर्त रखना जो पूरी ना हो सके। ना तो नौमन तेल होगा ना राधा नाचेगी, तो किसी काम के लिए बहुत बड़ी शर्त रख देना जिसे पर, जिसे पूरा कर पाना मुश्किल हो।
अकल बड़ी की भैंस, इस लोकोक्ति का मतलब क्या है दोस्त मेरे? तो इसका मतलब है शारीरिक बल से बौद्धिक बल का श्रेष्ठ होना। तो अकल बड़ी की भैंस, इसका मतलब है शारीरिक शक्ति की तुलना में बौद्धिक जो शक्ति होती है वो श्रेष्ठ होती है, याद रखो। आगे कोयले की दलाली में हाथ काला ऑलरेडी आ चुका है, ये बताइए। बुरे कार्य का बुरा फल कोयले की दलाली में मुंह काला, इसका मतलब है। आगे अकल का अंधा, कहते हैं ना अकल का अंधा बिल्कुल, तो इसका मतलब क्या है? कुछ भी दिखाई ना देना, इसका मतलब है बिल्कुल महामूर्ख होना, महामूर्ख है बिल्कुल, अकल का अंधा है, तो बी विकल्प दोस्त इसमें राइट है। आगे बढ़ता हूँ, नया नौ दिन पुराना सौ दिन, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है? नया नौ दिन पुराना सौ दिन, इसका मतलब क्या है? नए से पुराना अच्छा होता है। तो इस सवाल का राइट आंसर दोस्त बी विकल्प के साथ में बिल्कुल राइट चला जाएगा। और आज की क्लास का कार्य भी कंप्लीट हो गया। आज का कार्य साठ एमसीक्यू से था और इसी प्रकार मैं आप लोगों को अगली वीडियो में जब पार्ट में टू लाऊंगा तो पार्ट टू में फिर से साठ मुहावरे कवर कराऊंगा। इसके टोटल तीन पार्ट बनाऊंगा और तीन पार्ट में से क्वेश्चन आपके एग्जाम में फंस जाएगा। आज के लिए इतना ही काफ़ी है, एक क्लास में इतना ही बहुत होता है, ज़्यादा भी मतलब एक ही क्लास में कवर करना किसी चीज़ को नुकसानदायक होता है। Thank you, bye bye, जय हिंद।